Hi everyone welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी I B P S P O prelims के लिए मेरी आज की टू do list क्या है। तो जैसे मैंने बताया था टू do list में कुछ कुछ चेंजेस होते रहते हैं। तो क्योंकि मुझे कल से fever है तो आज मैं थोड़ा बेटर फील कर रही हूँ। कल संडे को तो पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं हो पाई क्योंकि फिर रेस्ट भी बहुत ज़रूरी होती है जब हम बीमार होते हैं। तो फिर आज थोड़ा मुझे ठीक लग रहा है। तो आज की टू do list में ज़्यादा कुछ नहीं है, जितना मुझसे हो सकता है, मतलब जितना मुझे लगता है कि मैं इतना ही कर पाऊँगी मैं उतना ही अपनी टू do list में लिखती हूँ। ये नहीं सौ पज़ल लिख दिए सॉल्व करने के लिए या फिर पचास डी आई लिख दी फालतू की शो करने के लिए कि मैं आज ये कर रही हूँ, ऐसा मैं कुछ भी नहीं करती। मैं जितना करती हूँ उतना ही लिखती हूँ, ठीक है। तो दो मॉक मैं डेली, ठीक है। कल तो मैंने दिया नहीं, कल गाइडली का वो जो स्कॉलरशिप वाला था ना S B I P O का, तो मेरी तबीयत इतनी ख़राब हो रखी थी, मैंने सिर्फ उसका इंग्लिश सेक्शन ही अटैम्प्ट किया और मैंने आधे में ही सबमिट कर दिया। तो इंग्लिश में जितना भी स्कोर आ रखा होगा उसमें मैं आपको बता दूँगी। तो दो मॉक्स मैं डेली देती हूँ, तो आज मैं दूँगी प्रैक्टिस मॉक से, मॉक नंबर फोर तक मैंने दे दिया, मैं मॉक नंबर फाइव दूँगी और एक मॉक दूंगी मैं अड्डा से, क्योंकि मैंने कहा था मैं अड्डा का रिव्यू दूंगी, तो फिर मुझे आज देना है, ठीक है। तो फिर दो मॉक हो गए। उसके बाद क्विजेज़ दे रही हूँ मैं अड्डा की, ये तो मतलब है ही मेरा हमेशा का। क्विजेज़ दे रही हूँ मैं अड्डा की, दो क्विज़ हर एक सेक्शन की, जैसे कि इंग्लिश की दो दे दी। अब ऐसा नहीं है कि इंग्लिश की I B P S P O prelims की ही होंगी, वो वो एफ सी आई की भी हो सकती है, वो एस बी आई क्लर्क की भी हो सकती है, बस वो क्विज़ होनी चाहिए इंग्लिश की, क्वांट की या फिर रीजनिंग की। उसके बाद current affairs two hours from study I Q. अब ये टू आवर्स में मतलब मैंने क्या लिखा है, टू आवर्स में आज रिवीजन नहीं है, मेरे थोड़े से पेंडिंग हैं जो मैं नहीं कर पाई थी, तो वो, और सर ने काफ़ी सारे एक ही बार में अपलोड कर दिए, तो वो भी मुझे कवर करने हैं, तो दो घंटे तो मतलब लग ही जाएंगे उसको करने में। फिर इंग्लिश का एक सेक्शनल मेंस मॉक देना है, तो आपने देखा होगा आज मैंने फुल मेंस मॉक नहीं रखा हुआ क्योंकि मैं नहीं बैठ सकती तीन घंटे तक। तो इंग्लिश का सेक्शनल मेंस मॉक दूंगी मैं प्रैक्टिस मॉक से, और सेम क्वांट का भी सेक्शनल मेंस मॉक दूंगी मैं इससे। तो मैं, मेरी कोशिश तो यही रहेगी इन दोनों का एनालिसिस मैं आज ही कर लूँ, बट ये डिपेंड करता है, अगर मुझे बेटर फील लग रहा होगा, मतलब लगेगा लास्ट लास्ट तक, तो मैं कर लूँगी एनालिसिस रात को, और अगर मुझे इन केस स्लीपी स्लीपी सा फील हो रहा होगा तो फिर नहीं कर पाऊँगी, कल ही देखूँगी फिर इन दोनों का एनालिसिस। प्री का तो उसी समय हो जाता है, प्री का ईजी होता है। इंग्लिश का एडिटोरियल रीडिंग कर, करनी है, जैसे मैंने बताया निमिषा बंसल मैम का जो डेली एडिटोरियल आता है उसी में वोकैबुलरी भी होती है, तो वो कर लूँगी मैं। अभी जस्ट अपलोड हो चुका है, मैं लाइव नहीं देखती, मैं रिकॉर्डिंग देखती हूँ, तो वो अभी मैं देखूँगी जस्ट ये वीडियो पोस्ट करने के बाद। और स्पीड मैथ्स, स्पीड मैथ्स में रिवीजन ही करूँगी परसेंटेज कन्वर्जन का। तो ये है आज की मेरी टू do list. तो आपने देखा होगा औरों की टू do list में बहुत कुछ होता है, जैसे कि बहुत सारी डी आई, बहुत सारी पजल्स, बहुत सारे I don't know जो जो कंटेंट वो लिखते हैं तो पढ़ते होंगे, पता नहीं पढ़ते ही होंगे तभी वो लिखते भी है, क्योंकि मैं तो जो लिखती हूँ वो पढ़ती ही पढ़ती हूँ, फालतू का कुछ नहीं लिखा हुआ। और बहुत सारे कहते भी है टू do list आपकी क्या रहती है, तो मैंने जैसे बताया ये डेली चेंज होती रहती है। जैसे कि आज आपको इसमें दिख रहा होगा क्वांट का कोई चैप्टर नहीं है, है ना, क्योंकि अगर मैं वो लिख लेती तो फिर वो बहुत ज़्यादा हो जाता आज के लिए मेरे लिए। तो जितनी हमारी एफिशिएंसी है पढ़ने की उसी के अकॉर्डिंग चलना चाहिए, और ऐसे में जब तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं है तो उतने में फिर और हमें मतलब केयरफुली पढ़ना चाहिए, क्योंकि mental health is also very important, physical health is also very important, ठीक है। और बस यही था टू do list में। अब मैं अड्डा का रिव्यू डेफिनेटली शेयर कर दूंगी, वीडियो में ही करूंगी, क्योंकि फिर अगर मैं नॉर्मली बताऊंगी फिर नहीं आप लोगों को पता चल पाएगा कि मैं सेक्शन वाइज मतलब मेरा क्या ओपिनियन है, तो मैं उसका वीडियो बना दूंगी। बस आज मैं ये टेस्ट दे दूँ, I hope अच्छे से ये टू do list मेरी फॉलो हो जाए, और जो भी कुछ मैंने आपसे कहा है वो मैं शेयर कर दूँगी। और चलो फिर ठीक है, अगर कोई चैनल पर फर्स्ट टाइम आया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक भी करना, और अब मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.